तो आपने देखा कि किस प्रकार जब जो साझेदार निवृत्त हो जाता है और जो शेष साझेदार फर्म में बच जाते हैं, वो जो अपना लाभ हानि विभाजन का अनुपात है वो पहले की ही भांति अगर प्राप्त करते हैं तो बहुत आसानी से हम उसकी कैलकुलेशन कर लेते हैं। अब आइए देखते हैं इसकी दूसरी दशा, सेकंड कंडीशन, जब अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार का हिस्सा जो पुराने साझेदार या जो बचे हुए साझेदार होते हैं वो किसी निर्दिष्ट अनुपात में क्रय कर लेते हैं।
नितिन, मुकेश और महेश लाभ हानि को तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटते हैं। महेश अवकाश ग्रहण करता है, उसका हिस्सा नितिन और मुकेश के द्वारा दो अनुपात एक में ले लिया जाता है। नए लाभ हानि विभाजन अनुपात की गणना कीजिए। अब क्योंकि इस प्रश्न से स्पष्ट हो जा रहा है कि जो अलग होने वाला साझेदार है उसका हिस्सा पुराने साझेदार एक निर्दिष्ट अनुपात यानी दो अनुपात एक में क्रय कर लेते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि जो रिटायर होने वाला, निवृत्त होने वाला साझेदार है वो है महेश, यानी जो शेष साझेदार बचते हैं वो नितिन और मुकेश बचते हैं। अब हम देखते हैं कि मुकेश का पुराना हिस्सा कितना था, तो तीन अनुपात दो अनुपात एक के हिसाब से नितिन का पुराना हिस्सा था तीन बटे छह। इसी तरह मुकेश का पुराना हिस्सा था दो बटे छह। अब क्योंकि महेश का हिस्सा है एक बटे छह और यहाँ पर दिया गया है कि महेश के हिस्से को नितिन और मुकेश के द्वारा दो अनुपात एक में लिया जाता है। दो अनुपात एक का अर्थ यह हो सकता है कि दो बटे तीन और एक बटे तीन में लिया गया। तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं कि जो साझेदारों को जो महेश का भाग था वो हस्तांतरित जब किया गया तो यहाँ पर नितिन को जो हस्तांतरित किया गया वो हिस्सा होगा एक बटे छह का दो बटे तीन, क्योंकि एक बटे छह महेश का भाग है और इसका दो बटे तीन हिस्सा जो है नितिन को दिया गया प्रश्न के अनुसार, यानी एक बटे छह का दो बटे तीन जिसे हम गुणा करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये हमें प्राप्त होता है एक बटे छह गुणित दो बटे तीन बराबर दो बटे अठारह। इसी तरह अगर हम मुकेश का हिस्सा निकालें तो हम देखते हैं कि मुकेश को जो है वो महेश के हिस्से का एक बटे तीन भाग प्राप्त होता है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा एक बटे छह का एक बटे तीन, मतलब एक बटे छह गुणित एक बटे तीन बराबर एक बटे अठारह। अब हम नए अनुपात की अगर गणना करें यहाँ पे तो शेष साझेदारों का कुल अनुपात या नया अनुपात हम ये कह सकते हैं कि अगर नितिन के हिस्से की कैलकुलेशन करनी हो तो नितिन का जो पुराना हिस्सा था वो हमने देखा तीन बटे छह था। यहाँ पर जो महेश से उसको और भाग प्राप्त हुआ वो है दो बटे अठारह। दोनों को जब हम जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है नौ धन दो बटे अठारह बराबर ग्यारह बटे अठारह।
जोड़ने के लिए जैसे कि हमने पहले भी लाभ हानि विभाजन अनुपात की कैलकुलेशन की थी, हम हर का यहाँ पर लघुत्तम लेंगे और उसके आधार पर फिर हम यहाँ पर जोड़ घटाव इसका करेंगे। मुकेश के हिस्से की अगर हम बात करें तो हम देख रहे हैं कि मुकेश का पुराना हिस्सा दो बटे छह था और निवृत्त साझेदार यानी कि महेश से उसको एक बटे अठारह और प्राप्त हो गया तो कुल मिलाकर उसका हिस्सा हो गया सात बटे अठारह। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो शेष साझेदार है नितिन और मुकेश, उनका लाभ हानि विभाजन अनुपात ग्यारह अनुपात सात होगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जब एक साझेदार निवृत्त हो जाता है तो जो बचे हुए साझेदार होते हैं वो निर्दिष्ट अनुपात यानी जैसा भी कंडीशन बनती है, जैसा भी प्रश्न में दिया रहता है उस अनुपात में वो उस हिस्से को खरीदते हैं और उसके आधार पर फिर हम उसकी कैलकुलेशन करते हैं। अब आइए हम इसकी तीसरी दशा देखते हैं। जब जो अवकाश ग्रहण करने वाला साझेदार है उसके हिस्से का जो उसका जो अनुपात है, उसका हिस्सा है फर्म में, उसको कोई एक साझेदार अकेले ही क्रय कर ले।
अ, ब और स साझेदार हैं जो लाभ हानि चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटते हैं। ब अवकाश ग्रहण करता है और स और उसका हिस्सा स द्वारा पूर्ण रूप से ले लिया जाता है। अ और स के नए अनुपात की गणना करनी है। यहाँ पर हम देखते हैं कि स के द्वारा जो रिटायर साझेदार है ब, उसका पूरा का पूरा हिस्सा ले लिया जाता है। और पहले से अगर हम देखें तो चार अनुपात तीन अनुपात दो के हिसाब से स का जो पुराना अनुपात है वो दो बटे नौ है। तो अगर वो ब का पूरा का पूरा हिस्सा यानी कि तीन बटे नौ ले लेता है तो उसका नया अनुपात हो जाता है दो बटे नौ धन तीन बटे नौ, यानी कि पांच बटे नौ उसका नया हिस्सा हो जाता है। ब रिटायर हो गया है और बचा है यहाँ, बचे हैं यहाँ पे अ और सा। सा का नया अनुपात हमने ज्ञात कर लिया और अ के अनुपात में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आया है, यानी कि चार बटे नौ है। तो चार बटे नौ अनुपात पांच बटे नौ के हिसाब से यहाँ पर जो नया अनुपात है वो हो जाएगा चार अनुपात पांच।
अब अगर हम बात करें नफ़े के अनुपात या प्राप्ति अनुपात की, तो जैसे कि हमने पहले जाना कि अगर जो बचे हुए साझेदार हैं, निवृत्त जो साझेदार होना था वो होकर चला गया, अब जो बचे हुए साझेदार हैं वो अपने लाभ हानि विभाजन में किसी प्रकार का परिवर्तन न करें और जिस अनुपात में वो पहले लाभ हानि विभाजन करते थे उसी अनुपात में वो निवृत्त साझेदार के हिस्से को अगर प्राप्त कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं उनको नफ़ा तो हुआ, लाभ तो हुआ। तो नफ़े के अनुपात की गणना यहाँ पर हम कैसे करेंगे, इसके लिए हम एक सामान्य सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे जो होगा नफ़े का अनुपात यानी गेनिंग रेशियो बराबर नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात, new ratio minus old ratio. तो बहुत ही आसानी से हम नफ़े प्राप्ति अनुपात की गणना कर लेते हैं। दूसरा अगर हम देखें कि हमने प्रवेश के समय देखा था कि जो जब कोई नया साझेदार प्रवेश लेता है तो वहाँ पर त्याग अनुपात की गणना की जाती है और यहाँ पर क्योंकि साझेदार छोड़कर चला गया तो उसका हिस्सा पुराने साझेदारों ने लिया है तो उनको नफा हो रहा है, लाभ हो रहा है। तो उस त्याग अनुपात जो प्रवेश के समय निकला और ये लाभ प्राप्ति अनुपात जो निवृत्ति के समय निकला, इन दोनों में अंतर क्या है? आइए अगर अंतर पर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि ये कहा जा सकता है कि जब पुराने साझेदार जो फर्म में है और कोई नया साझेदार फर्म में प्रवेश लेता है तो पुराने जो साझेदार होते हैं उनको अपने लाभ का कुछ हिस्सा छोड़कर या त्याग करके नए साझेदार को देना होता है, इसीलिए वो त्याग प्राप्ति अनुपात भी कहलाता है। लेकिन अगर हम नफ़े के अनुपात की बात करें, लाभ प्राप्ति अनुपात की हम बात करें, तो यहाँ पर जो एक साझेदार फर्म को छोड़कर चला गया उसका हिस्सा भी जो बचे साझेदार है वो प्राप्त कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे लाभ हो रहा है, इसलिए वो लाभ प्राप्ति अनुपात कहलाता है। दूसरा जो डिफरेंस है वो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जब लाभ प्राप्ति अनुपात या त्याग अनुपात के लिए हम कैलकुलेशन करते हैं तो प्रवेश की कंडीशन में जब हम त्याग अनुपात की कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं ओल्ड अनुपात, old ratio minus new ratio. लेकिन जब हम लाभ प्राप्ति अनुपात की बात करते हैं साझेदार की निवृत्ति के समय तो वहाँ पर हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं new ratio minus old ratio. तो ये एक डिफरेंस है। तीसरा डिफरेंस हम ये कह सकते हैं कि जो त्याग अनुपात होता है वो किसी नए साझेदार के प्रवेश के समय होता है और जो लाभ प्राप्ति अनुपात होता है वो साझेदार की निवृत्ति के समय कैलकुलेट किया जाता है। चौथे अनुपात, चौथा जो डिफरेंस है उसके बारे में हम ये कह सकते हैं कि जो त्याग प्राप्ति का जो अनुपात होता है वो इसलिए कैलकुलेट किया जाता है कि नए साझेदारों ने, नए साझेदार ने जो गुडविल या ख्याति की राशि लाई है उसको फर्म में किस प्रकार से वितरित करना है। लेकिन अगर हम लाभ प्राप्ति अनुपात की बात करें तो वो इसलिए कैलकुलेट किया जाता है कि एक साझेदार जो फर्म से रिटायर होकर जा रहा है, छोड़कर जा रहा है फर्म को, उसको ख्याति का हिस्सा उसमें से कितना दिया जाए, इसकी कैलकुलेशन करने के लिए यहाँ पर हमको लाभ प्राप्ति अनुपात की गणना करनी पड़ती है। तो ये तो थी दोनों में अंतर की बात। तो आपने देखा कि जब फर्म का जो निवृत्त होने वाला साझेदार है उसका पूरा का पूरा हिस्सा एक ही साझेदार क्रय कर ले तो किस प्रकार हम उसकी कैलकुलेशन करते हैं। अब आइए हम इसकी चौथी दशा देखते हैं, जब जो शेष साझेदार है उनका अगर नया अनुपात अलग से दिखाया गया हो तो उस कंडीशन में हम उसकी कैलकुलेशन कैसे करते हैं।
रंजना, साधना और कामना लाभ का विभाजन चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में करते हैं। रंजना अवकाश ग्रहण करती है और साधना तथा कामना भविष्य में लाभों का बंटवारा पाँच अनुपात तीन के अनुपात में करने का निर्णय लेती हैं। लाभ प्राप्ति अनुपात की गणना करनी है। यहाँ पर हम देखते हैं कि पुराना अनुपात तो दिया हुआ है, साथ में जो भविष्य में लाभ बांटने का अनुपात है, यानी कि जिसे हम कह सकते हैं कि नया अनुपात, वो भी कैलकुलेट करके दे, दे दिया गया है। तो यहाँ पर हम गेनिंग रेशियो यानी लाभ प्राप्ति अनुपात का जो साधारण सा सूत्र है वो लगाएँगे। लाभ प्राप्ति अनुपात बराबर नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात। तो इस हिसाब से हम देखते हैं कि साधना का जो लाभ प्राप्ति अनुपात है वो हो जाएगा पाँच बटे आठ, यानी कि नया अनुपात जो है साधना का पाँच अनुपात तीन के आधार पर पाँच बटे आठ और माइनस जो पुराना अनुपात था साधना का चार अनुपात तीन अनुपात दो के हिसाब से तीन बटे नौ था। इसके आधार पर हम देखते हैं कि 45 माइनस चौबीस बटे बहत्तर यानी कि इक्कीस बटे बहत्तर जो है वो साधना का नया अनुपात हो जाएगा। ऐसे ही कामना का अनुपात अगर हम कैलकुलेट करें तो देखते हैं कि कामना का जो नया अनुपात है, फॉर्मूले के अनुसार हमको नया माइनस पुराना अनुपात करना है, तो साधना का जो नया अनुपात था वो है तीन बटे आठ और जो पुराना अनुपात था वो है दो बटे नौ। तो यहाँ पर हमें सत्ताईस माइनस सोलह बटे बहत्तर यानी ग्यारह बटे बहत्तर नया अनुपात कामना का प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि साधना और कामना गेनिंग रेशियो जो है यानी नफे का जो अनुपात है वो है इक्कीस अनुपात ग्यारह।
तो आपने देखा कि किस प्रकार अगर शेष साझेदारों का हिस्सा जो है नया निकाल कर दे दिया गया है तो वहाँ पर जो नया लाभ हानि विभाजन अनुपात है इसकी कैलकुलेशन कैसे की जाती है। बच्चों, आपने ख्याति क्या है इसके बारे में जाना और किस किस तरह से इसकी कैलकुलेशन की जाते हैं, की जाती है। साझेदारी व्यवसाय के अंतर्गत ख्याति की गणना की बहुत सारी विधियाँ होती है, ये भी आपने देखा। तो वास्तव में अगर ख्याति के बारे में कहा जाए तो ये व्यवसाय की एक महत्वपूर्ण अमूर्त संपत्ति है। अब जबकि कोई साझेदार रिटायर होता है, फर्म से निकलता है या किसी साझेदार की मृत्यु हो जाती है, तो उस कंडीशन में फर्म के जो शेष साझेदार बच जाते हैं उनका जो लाभ विभाजन अनुपात होता है वो परिवर्तित हो जाता है। आपने देखा, यानी कि जो साझेदार रिटायर हो गया या जो साझेदार मृत हो गया उसका हिस्सा भी बचे हुए साझेदार प्राप्त करने लगते हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं उनका लाभ प्राप्ति अनुपात जो पहले था वो अब परिवर्तित हो गया है।
और जो ख्याति होती है कुल ख्याति फर्म की, उसका जब हम वैल्यूएशन करते हैं किसी साझेदार की निवृत्ति और मृत्यु पर, तो ख्याति का जो मूल्य होता है उसमें जो निवृत्त या मृत साझेदार का जो हिस्सा होता है उसको हमको कैलकुलेट करना है और उसके बाद जो शेष साझेदार बचे हैं उनमें उनके पूंजी खाते में हमको उसको एडजस्ट समायोजित करना है। यहाँ पर आ, कुछ अलग-अलग प्रकार की दशाएँ भी बनती है ख्याति की कैलकुलेशन या जनरल एंट्री पास करते समय। जैसे अगर फर्म की पुस्तकों में ख्याति पहले से विद्यमान हो तो कुछ अलग एंट्री करेंगे, कैलकुलेशन चेंज होगी। और अगर ख्याति विद्यमान नहीं है फर्म की पुस्तकों में, अगर हमको ख्याति का मूल्यांकन करना है तो कुछ अलग एंट्रीज पास होंगी। तो इस तरह से बहुत सारी प्रविष्टियाँ ख्याति के संबंध में पास की जाती हैं। आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी वो प्रविष्टियाँ हैं जिनको हमको ख्याति के संबंध में जिनकी एंट्री हमको करनी है।
साझेदारी के विघटन और फर्म के विघटन में अंतर। साझेदारी का विघटन, इसमें सभी साझेदारों के संबंध नहीं टूटते, जबकि साझेदारी फर्म के समापन पर सभी साझेदारों के आपसी संबंध टूट जाते हैं। साझेदारी पर व्यवसाय अनिवार्य रूप से समाप्त हो जाता है। साझेदारी के समापन पर साझेदार के प्रवेश, मृत्यु या अवकाश ग्रहण। साझेदारी का समापन साझेदारी के प्रवेश, मृत्यु या अवकाश ग्रहण करने पर होता है, जबकि साझेदारी फर्म का समापन विघटन, ठहराव, अनिवार्य या आकस्मिक घटनाओं या न्यायालय द्वारा होता है। साझेदारी के समापन में न्यायालय का कोई हस्तक्षेप नहीं रहता, जबकि फर्म के समापन में कुछ दशाओं में साझेदार अ, ब और स एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि को चार अनुपात तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटते हैं। ब फर्म से अवकाश ग्रहण करता है। फर्म की ख्याति इक्यासी हजार रुपए मूल्यांकित की गई। ब की ख्याति की गणना कीजिए, जबकि अ और स भविष्य में लाभ हानि पांच अनुपात तीन में बांटेंगे। यहाँ हमको सबसे पहले प्राप्ति अनुपात यानी गेनिंग रेशियो की जरूरत पड़ेगी। तो गेनिंग रेशियो निकालने के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे, प्राप्ति अनुपात बराबर नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात। यहाँ जो हमारा पुराना अनुपात है वो है चार अनुपात तीन अनुपात दो और नया अनुपात जो है वो है पांच अनुपात तीन। इस हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि अ का जो नया अनुपात है वो है पांच बटे आठ और जो पुराना अनुपात था वो है चार बटे नौ। तो पांच बटे आठ माइनस चार बटे नौ ये हो जाएगा पैंतालीस माइनस बत्तीस बटे बहत्तर यानी तेरह बटे बहत्तर। और ब का जो प्राप्ति अनुपात है वो हो जाएगा, नया अनुपात ब का है तीन बटे आठ और पुराना अनुपात ब का है दो बटे नौ।
तो तीन बटे आठ माइनस दो बटे नौ बराबर सत्ताईस माइनस सोलह बटे बहत्तर यानी ग्यारह बटे बहत्तर। तो इनका जो प्राप्ति अनुपात है वो है तेरह अनुपात ग्यारह। अब क्योंकि इसी के आधार पर हम यहाँ पे ख्याति का समायोजन करेंगे और फर्म की जो ख्याति है वो इक्यासी हजार रुपए पर मूल्यांकित की गई है। तो फर्म की ख्याति में सबसे पहले हम रिटायर होने वाले साझेदार का हिस्सा अलग कर लेंगे। रिटायर होने वाला साझेदार यानी कि ब का जो हिस्सा था फर्म में वो था तीन बटे नौ, तो जो उसके हिस्से की ख्याति हो जाएगी वो हो जाएगी इक्यासी हजार गुणित तीन बटे नौ यानी सत्ताईस हजार। आ का हिस्सा अगर ब की ख्याति में देखा जाए तो वो हो जाएगा सत्ताईस हजार गुणित तेरह बटे चौबीस, क्योंकि जो प्राप्ति अनुपात है उसके अनुसार अ का हिस्सा है तेरह बटे चौबीस और ब, और स का हिस्सा है ग्यारह बटे चौबीस। इस प्रकार ब की, ब की ख्याति में अ का हिस्सा हो जाएगा सत्ताईस हजार गुणित तेरह बटे चौबीस यानी चौदह हजार छह सौ पच्चीस रुपए और स का हिस्सा हो जाएगा सत्ताईस हजार गुणित ग्यारह बटे चौबीस यानी बारह हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए। अब इस कैलकुलेशन के आधार पर जब हम इनकी पंजी प्रविष्टि करेंगे तो पंजी प्रविष्टि करते समय यहाँ पर इसकी जो कंडीशन है उसको हम ध्यान रखेंगे, यानी कि जब ख्याति खाता पहले से विद्यमान नहीं हो, या यहाँ पर ख्याति खाते के बारे में किसी प्रकार की कोई जानकारी नहीं है, ख्याति खाता पहले से विद्यमान नहीं था, तो यहाँ पर हम पंजी प्रविष्टि करेंगे अ का पूंजी खाता डेबिट, स का पूंजी खाता डेबिट, ब के पूंजी खाता से। आ के पूंजी खाते के डेबिट के अमाउंट चौदह हजार छह सौ पच्चीस और स का पूंजी खाते के डेबिट के अमाउंट तेरह हजार बारह हजार तीन सौ पचहत्तर, ब के पूंजी खाते से, यानी टोटल हो जाएगा ये सत्ताईस हजार। ब्रजेश, आशीष और अनुरोध लाभ का विभाजन तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में करते हुए साझेदार हैं। ख्याति को पुस्तकों में तीस हजार रुपए मूल्य से दर्शाया गया है। आशीष सेवानिवृत्त होता है। ख्याति को पुस्तकों में तीस हजार रुपए के मूल्य से दर्शाया गया है। आशीष सेवानिवृत्त होता है तथा आशीष की सेवानिवृत्ति के समय ख्याति का मूल्यांकन बयालीस हजार रुपए किया गया। ब्रजेश व अनुरोध ने भविष्य के लाभों का विभाजन दो अनुपात एक के अनुपात में करने का निर्णय लिया है। आवश्यक पंजी प्रविष्टि कीजिए। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि ख्याति खाता पहले से विद्यमान है, तो इस कंडीशन में हमको सबसे पहले प्राप्ति अनुपात की गणना करनी होगी। प्राप्ति अनुपात निकालने के लिए हम देखते हैं कि नया भाग माइनस पुराना भाग अगर हम करते हैं तो ब्रजेश का जो नया भाग है वो है दो बटे तीन और जो पुराना भाग है वो है तीन बटे छः। तो दो बटे तीन माइनस तीन बटे छः यानी एक बटे छः उसका प्राप्ति अनुपात हो जाएगा।
इसी तरह अनुरोध का भाग अगर हम प्राप्ति अनुपात निकालें तो हम देखते हैं कि अनुरोध का हिस्सा जो आएगा वो होगा नया अनुपात है अनुरोध का एक बटे तीन और पुराना अनुपात है अनुरोध का एक बटे छह, यानी कि एक बटे छह उसका प्राप्ति अनुपात हो जाएगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ब्रजेश और अनुरोध जो शेष साझेदार है उनका प्राप्ति अनुपात है एक अनुपात एक, यानी हम कह सकते हैं कि एक बटे दो और एक बटे दो उनका प्राप्ति अनुपात है। इस आधार पर अगर हम आशीष के हिस्से की ख्याति निकालते हैं तो आशीष के हिस्से की जो ख्याति होगी वो होगी बयालीस हजार गुणित एक बटे तीन, यानी कि चौदह हजार रुपए। अब इस चौदह हजार को अगर हम अनुरोध और ब्रजेश को बांटना चाहें तो क्योंकि उनका प्राप्ति अनुपात हमने एक अनुपात एक यहाँ पर ज्ञात कर लिया है, तो जब हम जनरल प्रविष्टि करेंगे तो यहाँ पर इसको हम एक अनुपात एक में बांटेंगे। आइए देखते हैं जनरल प्रविष्टि किस प्रकार की जाएगी। सबसे पहले क्योंकि विद्यमान ख्याति जो है उसको पुराने अनुपात में हमको राइट ऑफ करना है, अपलिखित करना है, तो उसके लिए हम जनरल एंट्री करेंगे। ब्रजेश का पूंजी खाता डेबिट पंद्रह हजार रुपए से, आशीष का पूंजी खाता डेबिट दस हजार रुपए से और अनुरोध का पूंजी खाता डेबिट पांच हजार रुपए से। यानी कि ख्याति में जो पुस्तकों का मूल्य तीस हजार रुपए था उसे हम तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटकर यहाँ पर लिखेंगे। अब जब हम ख्याति का जो हिस्सा है उसे ब्रजेश और अनुरोध को के उनका जो अधिलाभ है उसमें समायोजित करने के लिए दूसरी प्रविष्टि करेंगे तो वो प्रविष्टि होगी ब्रजेश का पूंजी खाता डेबिट, अनुरोध का पूंजी खाता डेबिट, आशीष के पूंजी खाता से, जिसकी की कैलकुलेशन हमने कर रखी है। चौदह हजार जो आशीष के हिस्से की ख्याति की राशि है उसे हम सात हजार ब्रजेश में और सात हजार अनुरोध में बांट देंगे। आ, ब व स एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभ हानि को तीन अनुपात दो के तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटते हैं। फर्म के चिट्ठे में पहले से ख्याति खाता चौबीस हजार रुपए से विद्यमान है। ब फर्म से अवकाश ग्रहण करता है। फर्म की ख्याति साठ हजार रुपए मूल्यांकित की गई। आ व स भविष्य में लाभ को नौ अनुपात सात के अनुपात में बांटते हैं। आवश्यक जनरल प्रविष्टि कीजिए। यहाँ हम देखते हैं कि आ को ब के हिस्से से जो प्राप्ति होती है वो होगी दो बटे छह का नौ बटे सोलह, यानी कि ब के हिस्से की जो राशि है उसका नौ बटे सोलह, जो कि नया रेशियो यहाँ पर निकाल के दिया गया है नौ अनुपात सात, उसके हिसाब से नौ बटे सोलह हिस्सा प्राप्त होगा। दो बटे छह का नौ बटे सोलह यानी कि तीन बटे सोलह। इसी तरह स को कितना प्राप्त होगा, ब के हिस्से का सात बटे सोलह, यहाँ पर क्योंकि नौ अनुपात सात दिया गया है तो ब का हिस्सा है दो बटे छह, ब के हिस्से का सात बटे सोलह यानी दो बटे छह गुणित सात बटे सोलह बराबर सात बटे अड़तालीस। अब अगर हम इसके प्राप्ति अनुपात की बात करें तो पहले तो हमको इनके हर को बराबर करना होगा।
हर को बराबर करने के लिए हम तीन बटे सोलह जो है उसको तीन से हम अंश को भी मल्टीप्लाई करेंगे और तीन से हर को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा नौ बटे अड़तालीस और स का हिस्सा, स को जो प्राप्त है ब का हिस्सा वो हमने देखा सात बटे अड़तालीस है। तो जो इनका प्राप्ति अनुपात होगा वो हो जाएगा नौ अनुपात सात। अब अगर हम ख्याति की बात करें तो ब का जो फर्म में ख्याति का हिस्सा है वो हो जाएगा कुल साठ हज़ार रुपए की ख्याति में से दो बटे छह हिस्सा ब का था तो ये हो जाएगा ब का हिस्सा बीस हज़ार। अब आइए इसकी पंजी प्रविष्टि करते हैं। तो पंजी प्रविष्टि के लिए पहले हम पुरानी जो ख्याति है उसको राइट ऑफ़ करेंगे और राइट ऑफ़ करने के लिए हम यहाँ पर जनरल एंट्री देंगे। अ का पूंजी खाता डेबिट बारह हज़ार, ब का पूंजी खाता डेबिट आठ हज़ार और स का पूंजी खाता डेबिट चार हज़ार। यहाँ पर हमने देखा कि गुडविल यानी ख्याति जो है पुरानी जिसको हम हमको राइट ऑफ़ करना है वो है चौबीस हज़ार। तो हमने चौबीस हज़ार को तीन अनुपात दो अनुपात एक में बांट दिया है तो अ, ब और स का हिस्सा क्रमशः बारह हज़ार, आठ हज़ार और चार हज़ार प्राप्त हो गया है। अब क्योंकि ब जो सेवानिवृत्त हो रहा है उसकी ख्याति को हमको एडजस्ट करना है ए और सी के अकाउंट में तो उसके लिए हमने क्योंकि लाभ प्राप्ति अनुपात की कैलकुलेशन यहाँ पर कर रखी है तो बीस हज़ार जो बी का हिस्सा है फर्म में, बीस हज़ार रुपए ख्याति का जो हिस्सा है बी का, उसे हम ये जो नया प्राप्ति अनुपात हमने जो कैलकुलेट किया है नौ अनुपात सात, इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ए और सी को। तो बीस हज़ार को जब हम ए और सी में नौ अनुपात सात में बांटेंगे तो ए को मिलेगा ग्यारह हज़ार दो सौ पचास और सी को मिलेगा आठ हज़ार सात सौ पचास।